मोधी कैबनेट ने किसान विल वापसी का प्रस्ताव पास किया राकिश चकैत ने बताया जोगती खत्म करिंग या गोल अखिली श्यादव का बड़ा एलान सरकार बनी तो किसान अंदोलन में जानगवाने वाले लोगों को देंगे 25 लाग रुड़ ममताव एनर्जी से मिले सुप्रमंडियम स्वामी मुलाकात की तस्वीर द्रणबूल कॉंक्रिस ने जारी की CRPF ने दी जौनकारी कश्मीर खाटी में अब तक 148 अंकवादी मार किराए गए केरल के सियम का एलान 169,000 मच्वारों के परिवारों को 3000 रुपे की सहायता दी चाएगी नमस्कार, पहार समाचार में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साहत अं रुशका सेंग जैसे जैसे चुनाव का समय नस्दीक आता जा रहा है, वैसे सभी राजनेतिक पार्चिया शक्रिय हो गई है प्रदेश में जगे जगे सभी राजनितिक पाजियों के द्वारा चुनावी बिगुल फूग दिया गया है इसी कड़ी में रुडकी के जब रेडा में वरिस्ट कॉंग्रेसी नेता वीरेंद्र जौती ने मेरा बूत मेरा गौरफ कारिक्रम का आयोजन किया जिसमें छेत्र के हर बूत से लोग पहुची और 2022 के चुनाव के मदे नजर कारिकर्ताओं को बूत को सफल बनारे की जानकारे दी गए वही इस मौके पर वरिस्ट कॉंग्रेसी नेता वीरेंद्र जौती ने कहा कि हम हर बूत पर कारिकर्ताओं की तरफ से अपनी पकड को मद्बूत कर रहे हैं जैसे 2022 के चुनाव में उत्राखंड में पूर्ण बहुमत से कॉंग्रेस की सरकारवन ने जा रही है वही उन्होंने बताया कि कॉंग्रेस में कोई गुडबाजी नहीं है और अगर कहीं थोड़ा मन मुटाव है भी तो उसे चुनाव आने तक दूर कर लिया जाएगा कि जितने वी लोग यहां पर आए हैं जेवड़ा विधान सभा में लगबग 155 बूथ के आसपास हैं वर्ण फोटरी बूथ हैं जनाई हैं हमारी वोटरमेस्रे आई हैं और वहां से लगबग 2-3-3 लोग यहां पर प्रस्रिक्शन के लिए आए हुए हैं और जो प्रस्रिक्शन कारिय साला यहां पर चल रही है उससे निश्चित रूप से प्रस्रिक्शन ले करके बूथों पर जो हमारे कारिय करता कारिय कर रहे हैं जो प्रस्रिक्शन ले करके मजबूती के साथ कारिय करे हैं और पहुत बुरा हाल है बाज़पूर के विधान सभाशेद्र के ग्राम हजीरा के प्रात्मिक विध्याले प्रांगण का बहुत बुरा हाल है आपको बताते कि सोजल मिशन के अंतरगत जल संस्थान की तरफ से बोरिंग कराई गई थी जिसका पानी ओवर्फ्लो हो जाने के कारण विध्याले के प्रांगण में पाने भरा हुआ है जिसमें ठेकेदार की तरफ से उस हेड़ पंप को सही कराए जाने को लेकर फ्लैच लगाया गया था लेकिन काम के शुरू होते ही अराजक तत्वो ने वहां पर हंगामा किया और उसे तोड़ दिया जिसे पानी की बर्बाती भी हो रही है साथ ही स्कूल के प्रांगण में जल भराव से बच्चों को आवा गमन में भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है अभी मेरे सग्यान में आया है कि हमारे हजीरा जो प्राइमरी जूलियो रिकसान कैंपुस में है जो है ग्रामिड से ज्यादा अराजक तत्व कहना होगा उनके द्वारे जो इस थानी जन प्रतिदी नंचे भी संपर किया जा रहा है जो भी आवार्चेत तत्व अगर विद्ध्याले प्रेसर के असपास नजर आते हैं तो उनके बारे में थोड़ा सा उन्हें दूर एक निए समय से इंफॉम करते हैं ताकि उत्व सासन के बारे में इंफॉम कर सकें साथी जो पानी वाली आपने बता ही प्रेसानी की वहाँ जल भराओ की सिस्तिक हो रही है तो जो जल जीवन मिशन के अंतरकर तो हाँ एक नया कनेक्शन जो रिबूर होना था तो उसमें सायद अभी पूरा काम हो नहीं पाया है और जो जो प्रेसर की स्वच्छता है और सुरक्षा बच्चों की प्रभाव इतना हो कोशिश की जा रही है और इस कारी में हम चाहेंगे कि प्लिस से भी प्राग εκे कि ग्राम मुराद अप०ूर में पानी की समस्या हो रही है जो पानी के निकासी को लेकर घ्रामीडों में भार Allah की समस्या को लगबग 2-3 साल हो गए है लेकिन किसी भी जन प्रतिनिदी या विधाय की आख यहां पर नहीं खोलती दिखाई दे रही है और ग्रामीडो का कहना है कि जैसे जैसे बढ़ साथ आती है ग्रामीडो की समस्या इसी प्रकार से बढ़ जाती है गाउं के रास्ते में करीब तीन से चार फीट पानी भर जाता है जिससे निकलना ग्रामीडो को बहुत ही मुश्किल हो जाता है और हर समय यहां पर गंदे पानी का जमावड़ा रहता है आपके साथ आज बात करते हैं विधान सवा पिरान के लिए रहे कि ग्राम मुल्दासपुर की यहां के जो ग्राम है उसकी हालत बहुत खस्ता हुए रास्ते को देखते हुए आपको दिखा सकते हैं यहां पर रास्ता कितना गंबीर हालत में है और जैसे करोना काल के चलते हुए देंग हुए गेरा बीमारी चलती है और यहां के जो ग्राम वासी है सब जो यहां के ग्राम वासी है वो इकठा आक्रोसित है उन्होंने जंगा जंगा पर अश्डेयम को भी गयपन शौप दिया है आज उनसे बात करते हैं कहां पर गएंग तक पहुंचे या नहीं जी बदाइए उसका कोई निराकर्ण नहीं हो पाया है आए इनसे बात करते हैं जो आप यहां पर इकठा हुए हैं क्या मामला है तो यहां पर तो जो बर्सात उत्ती है उसमें तो काफी पानी करता है यहां पुरा हाल है कि अधिया है अधिया है आप ने उनसे बात की विजाए जो पर मानेट इसकी निकासी होनी जाजी पहने की ऐसे ने काम चलने का अब रहा पहला वहां बर रहा थे सामना वहारा रोड उन्चूटगी आप यहां से आज परना ले पहने क्या होगा मायरुटगी की भगवान पुर्थाना पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है जहां पुलिस ने सिर्चंदी गाउं के पास एक तसकर को गिरफतार किया है इतना ही नहीं पुलिस ने तसकर के पास से 260 ग्राम स्माक के साथ इलेक्ट्रोनिक तरासू को भी बरामत किया है पुलिस ने बता दे कि आरोपे के खिलाफ फिलहाल मुकद्मा दर्च कर लिया है पुलिस की ग्रफतारी में आने के बाद तसकर ने कई और भी खुलासे की है और पुलिस तसकर पर बड़ी कारेवाई करने की तयारी में चुटी है जो कारे कर रही है उस परिप्रेक्श में कल भगवान पुर्थाना पुलिस दोरा एक वेक्ति के से करीब 260 ग्राम स्मैक की प्राप्ति हुई है पहले भी ये लगातार इनस तरीके के उसमें इसकी सूचना हमें मिल रही थी पुलिस स्पैल लगातार लगी हुई थी कल एक बाहरी खेप के साथ इसको पकड़ा गया है इसके खिलाब में बहुत ज़्यादा तो मैं नहीं कहुंगा लेकिन हाँ एक हुज कॉंटिटी हम लोगों ने इसमें पकड़ी है और इसके जो वेरवाउट्स हैं ये कहां से लेक संदर नगर के आगर गाओं में यहां के पूर्व प्रधान मंगल सिंग यादव की स्मृती में प्रभूर राम की 27 वी लीला का मंचन देख दर्शकों की भीर उमरती नजर आ रही है लीला मंचन के प्रमुख द्रश्यों में सूर्प नका लीला खर्दूशन वद सीता हरं चटायो उधार का सुंदर मंचन किया गया पात्रो द्वारा बेहतरीन कला खप्रदर्शन के साथ लीला के मंचन को दर्शकों की द्वारा खुब सराह गया है इस मौके पर पूर्व विधायक ओम गुपाल रावत ने अपना संबोधन देते हुए कहा कि बिगड़ते जिक ताने बाने को एक सूत्र में पिरोने और मानवतावादी सोच विक्सित करने को मर्यादा पूरशोतम रभुराम के चारेतर से सीख लेने की सक्त जरूरत है संस्कृती प्रेमियू को अपनी माता बहनों को इस छेतर की समस्च जंता को भी धन्यवाद देता हूं कि वह अपनी संस्कृत को बचाने के लिए इतनी ठंड के मोसम में क्योंकि अभी ठंड का मोसम जादा हो गया लेकिन इतनी बड़ी तायदात में वह फिर भी जो है अप पिर सासित को बचाने के लिए ऐसे प्रोग्राम हो करते रहेंगे फुना रामिला कमिटी का बहुत बहुत आवार धन्यवाद नमन अभी नमन आज हमारे यहां कोरोना काल के बाद दुबारे से रामिला कमिशन हुआ है और मुझे बड़ा गर्भ है कि रामिला कमिटी ने हमारी इस पुरानी संस्क्रिती को जीप पाठक के कैंप कार्याले पहुँचकर दीप पाठक से 2022 में विदान सबच चुनाओं में भाजुपा से टिकट मांग करने की आगरे किया है साथ ही भाजुपा प्रदेश अध्यक्षिक को भी पत्र भीजा गया है जिसमें कहा गया है कि दीप चंद्र पाठक एक तेस तर्रार युवान है जिनोंने हमेशा छेद के हर से संगठन को मजबूत किया है और मैं उसमें भारतियंता पार्टी को मजबूत कर रहा हूं और भारतियंता पार्टी बहुत अच्छा काम कर लिए हमारे युवा प्रदेश के मुख्यमंत्री बहुत अच्छा कारे कर रहे हैं हमारे राष्ट्री नित्रतों को आप देखेंगे तो हमारे मोदी जी बहुत अच्छा कारे कर रहे हैं मुझे बातों को घरगर तक पहुचा रहे हैं और जहां भी हम लोग जा रहे हैं तो हमको बहुत अच्छा समर्तन हमको भारती जंता पार्टी को मिल रहा है गोपाल बिस्ट के नित्रत्व में बूथ कारेशाला पर चार्चा की गई साथी बूथ पर जाने वाले कारेकरताओं को ट्रेनिंग दी गई इस मौके पर गोपाल रावत ने कहा कि हम बूथ बूथ पर जाकर पार्टी के अध्यक्षों और सैयोजिकों को कमर कस करके आगामी चिनाफ के लिए तायार होने को दिर्शा निर्थ शुद करेंगे बूथ पर बैटकर भारतिय जनता पार्टी के कारेकरता एक बार फिर पूनर रिक्षन करेंगे और पन्ना प्रमुक के साथ साथ पन्ना टोली बनाएंगे इसके कारियोजना यहां पर बनाई गई इसके लिए बूथ पर जाने वाले कारेकरताओं को ट्रेनिंग दी गई और ट्रेनिंग बहुत सकारात्मक रही 25 तारिक को हमारे सारे इस बैल पर बाद के शांतर शाह चौकी शेतर में रात के अंधेरे में आवयाद खनन का खेल चल रहा है खनन माफियाओं ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है आपको बता दे कि माफियाओं ने रात के अंधेरे में रत्मव नदी और उससे लगे लोगों की जमीन से बड़े पैमाने पर मिट्टी उठा ली है और खेतों में उगाई जा रही साख सबजियों की फसलों को भी बरबाद कर दिया है वहीं को साई किसानों ने रोड जम कर दी वहीं स्थानी लोगों का कहना है कि छेत्री लेकपाल और वनविभाग की टीम मौके पर कई बार आई और तीन कार वहक तंत्रों को शिकायत करने के बाद भी अब तक पूरे मामले पर कोई भी कारवाई नहीं की गई चमपावत के खतीमा वार्ड नमबर 14 के सभासद पावर्स गुपता ने वार्ड वासियों को श्रम कार वित्रट किया आपको बता दें कि इस मौके पर उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री पुशकर सिंग्धामी के दौरा सभी की स्रम कार्ड बनाई जा रही हैं इस दौरान उन्होंने इस श्रम कार्ड के ऊपर 2-5 लाग तक के बीमे की जानकारी थी और श्रम कार्ड के फायदे और उप्यों के बारे में भी जानकारी थी हलदवानी के फ्टी आई बैदान में राजसरकार के दिशा निर्देश उपा नैनिताल जौनपद में खेल विभाग के दौरा खेल महाकुम का आयूजन किया गया उसमें खुली प्रतियस पर्दा के तौर पर उन खेलाडियों को भी मौका दिया गया जिनकी स्कूली पढ़ाई किसी कारण वश छूट गई है या वे खेल प्रतियों गिताओं के शौकीन है जहां खेल महाकुम में जिले भर के काई विकास खंडों से विभन विद्यालियों के स्कूली बच्चों ने भी प्रतिभाग लिया तो वहीं खेल महाकुम के शुभारम करने के लिए नैने ताल सलापंचोय तद्यक्ष बेला तोलिया और हल्दुआनी ब्लॉक प्रबग को रूपादेवी पहुची हुई थी खेल महाकुम दो जार इकिस की जनपद इससरी प्रतियोगिता है यहां पर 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 रहे हैं आज एफ्टी आई के खेल मेदान में अभी हम जो है अंडर 14 अंडर 17 और 21 इन तीन आयू वर्गों में एटलेटिक कबड़ी खोखो और बेंडमिंटन प्रतियोगिताओं का आउज की जा रही है जो कि 24 और 25 को होगी और इसमें हमारे सिक्षा खेल विभाग युवा कल्याने बाग पंचायती राज ग्राम विवेकास स्वास्ते विभाग पुलिस विभाग सभी की पूरी एक टीम वर्क कर रही है इस दो साल बाद यहां पर जिला स्थरी खेल महाकुम्ब क कि नहीं हो पाया है इससे हमारे बच्चों के खिलाडियों के विकास में और उनके स्वास्ते में बहुत कमी हो आती है क्योंकि खेल जो है हमारे बच्चों के लिए आज के दौर में बहुत ही जरूरी है स्वास्त जीवन के लिए और खेल के सांसा जो हमारे बच्चे विकास चैनित हो के आज यहां पर जिला इस्तली इस्तर पर उनका खेल प्रतियों कि जाती हैं तो आज जो वो उन बच्चों का आठो विकास खंड से आये हुए हमारे खेल परती होगी ताउं का जो चैयन होगा वो नेशनल और इंटरनेशनल तक जाएगा तो मैं इन सभी बच्चों को शुकामनाय देती हूँ और आशा करती हूँ कि अगामे विदान सभा चुनाफ 2022 को देखते हुए जहां हल्दुआनी में 1 नवंबर से 3 दिसंबर तक मतदाता पहचान पत्र बनाने का प्रस्रिक्शन शिवर चल रहा है तो वहीं बूथ लेवर पर पी एलो के माधियम से मतदाता पहचान पत्र बनवाई जा रहा है जिसको ल साथ नाख साथ हजार है और हमारा सथ प्रतिशत हो चुका है हाँ चिंता का विशह यह है कि हमें सेकंड जल से जल बढ़ाना है और इस बश कम से कम 15 दिसंबर तक जो हमारा एक अपना टार्गेट है कि हम लोगों को खतम करना है तो आज इसलिए हम लोग सारा राजपुरा ह हमारा बनफूल पुरा है ढोलग बस्त्री इंद्रा नगर में हम लोग पुरा वक्रतिन कर रहे हैं लोगों को जागरू कर रहे हैं निवेदन कर रहे हैं आपके माद्यम से बिर में निवेदन करना चारी हूं कि प्लीज आप लोग आईए और तुरंत अपना सेकंड डोस ल जाए और राट शाम को 6 बज़े आते हैं उनके लिए भी इस माद्यम से में कहना चाहिए कि जब वापस घर हमारी आश्रा एनम के माद्यम से या मुझे खुद वह अगर वह मुझे बता दे तो हमारी पीब्स उनके घर घर दस्ता के माद्यम से भी हम टीका लगा रहे हैं ल कि वैचान पत्र काफी कम बने हुए हैं लोगों ने पर फार्म सिक्स काफी कम बरे हैं नाम कम जुड़े हुए तो थोड़ा एक लोगों को जागरू करने के लिए शेत्र में की अभ्यान चलाय जा रहा है यहां पे सभी जो मारे जन प्रतनिती है उनसे सायोग के लिए अप कि अगर हमको थाड नहर से बचना है और इसी के साथ उत्राखन की ख़बरों में फिलाल इतना ही देश-दुनिया की बाके की तमाम ख़बरों के लिए बने रही प्राइम टिवी के साथ नमस्कार झाल